Good morning students, YouTube channel India old age में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम इस वीडियो में समुद्रगुप्त का राज्यारोहण तथा उसकी विजयों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, पहले वाले वीडियो में हमने समुद्रगुप्त भारत का नेपोलियन कहलाता है, अर्थात समुद्रगुप्त के परिचय के बारे में जानकारी प्राप्त की थी और गुप्त काल के बारे में भी हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया है। तो आप प्लेलिस्ट में जाके और गुप्त काल में इंफॉर्मेशन देख सकते हैं, गुप्त काल के बारे में आप जान सकते हैं। और यदि आपने IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि आपके फ्रेंड्स तक भी इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी मिल सके और वो एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सके। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं समुद्रगुप्त का राज्यारोहण तथा उसकी विजय। प्रयाग प्रशस्ति के प्रारंभ में आठ श्लोक प्राप्त होते हैं, जिनमें से कुछ खंडित अवस्था में हैं। चतुर्थ श्लोक में चंद्रगुप्त प्रथम द्वारा समुद्रगुप्त के उत्तराधिकारी चुने जाने का विवरण प्राप्त होता है। इस विवरण से पता चलता है कि चंद्रगुप्त ने अपना उत्तराधिकारी चुनने के लिए अपने सभासदों की एक सभा बुलाई। चंद्रगुप्त प्रथम समुद्रगुप्त के गुणों पर इतना अधिक मुग्ध था कि भरी सभा में उसने गले से लगाते हुए ये घोषणा की, आर्य तुम योग्य हो, पृथ्वी का पालन करो। प्रशस्तिकार ने आगे लिखा है कि जहां इस घोषणा से चंद्रगुप्त के दरबारी प्रसन्न हुए, वहीं अन्य राजकुमार दुखी हो गए थे। इस विवरण से यह स्पष्ट होता है कि समुद्रगुप्त को अपने अन्य भाइयों से उत्तराधिकारी का युद्ध लड़ना पड़ा था। इस विद्रोह का नेतृत्व काच नामक उसके भाई ने किया था। काच नामधारी कुछ सिक्के प्राप्त होते हैं। इनके मुख भाग पर राजा की आकृति तथा मुद्रालेख तथा पृष्ठ भाग पर सर्वराज्योच्छेत्ता अर्थात समस्त राज्यों का उन्मूलन करने वाला विरुद्ध अंकित है। इस काच नामक राजा के बारे में पूरी तरह से जानकारी प्राप्त नहीं होती है, सिर्फ अनुमान लगाया जा सकता है। अब देखिएगा समुद्रगुप्त द्वारा किए गए युद्ध तथा उसकी विजय। आर्यावर्त का प्रथम युद्ध, दक्षिणापथ का युद्ध, आर्यावर्त का द्वितीय युद्ध, आटविक राज्यों की विजय, प्रत्यंत अर्थात सीमावर्ती राज्यों की विजय। और इन सब के बारे में हम अच्छे से जानकारी आपको अगले वीडियो में देंगे। विदेशी शक्तियों से समुद्रगुप्त के संबंध। प्रशस्ति की तेईसवीं चौबीसवीं पंक्तियों में कुछ विदेशी शक्तियों के नाम दिए गए हैं, जिनके विषय में बत, यह बताया गया है कि वे शक्तियां स्वयं को सम्राट की सेवा में उपस्थित होना, कन्याओं के उपहार एवं अपने अपने राज्यों में शासन करने के निमित्त गरुड़ के चित्र से चित्रित मुद्रा, राजाज्ञा के लिए प्रार्थना करना आदि विविध उपायों द्वारा समुद्रगुप्त की सेवा किया करती थी। ये विदेशी शक्तियां निम्नलिखित थी। दयापुत्र शाही शाहानुशाही, इससे तात्पर्य कुषाणों से है। कुषाण गुप्तों के समय पश्चिमी पंजाब में निवास करते थे तथा उनका शासक देवपुत्र शाही एवं शाहानुशाही की उपाधियां ग्रहण करता था। समुद्रगुप्त का समकालीन कुषाण नरेश किदार कुषाण था, जो पेशावर क्षेत्र का राजा था। किंतु जैसा कि डी.आर.भंडारकर ने बताया है, मूल शब्द देवपुत्र न होकर दैवपुत्र है। इससे तात्पर्य कुषाण शासकों की प्रसिद्ध राजकीय उपाधि देवपुत्र महाराजाधिराज प्रतीत होती है। आर.सी.मजूमदार के अनुसार उत्तर पश्चिमी भारत में गढ़हर नरेश गढ़हर नरेश समुद्रगुप्त की अधीनता मानता था। उसकी एक मुद्रा पर समुद्र उत्कीर्ण है। शक शक लोग गुप्तों के समय में पश्चिमी मालवा, गुजरात तथा काठियावाड़ के शासक थे। समुद्रगुप्त समुद्रगुप्त का समकालीन शासक जो शक शासक है वह है रुद्रसिंह तृतीय, जो 348 से तीन सौ अठहत्तर ईस्वी में था। ये समुद्रगुप्त का समकालीन शासक था। मरुंड स्टेन कोनो के मतानुसार मुरुंड शब्द चीनी वंग का पर्यायवाची है, जिसका अर्थ स्वामी होता है। इस प्रकार सकमुंड सकमरुंड का तात्पर्य शक शासक से है, परंतु यह मत असंगत है क्योंकि गुप्तों के पूर्व मुरुंड जाति का स्वतंत्र अस्तित्व था। सिंहल सिंहल से तात्पर्य लंकाद्वीप से है। समुद्रगुप्त का समकालीन लंका नरेश मेघवर्ण था। चीनी स्रोतों से पता चलता है कि उसने समुद्रगुप्त के पास उपहारों सहित एक दूत मंडल भेजा था। गुप्त नरेश की आज्ञा से उसने बोधि वृक्ष के उत्तर में लंका के बौद्ध भिक्षुओं के लिए एक भव्य विहार बनवाया था। सिंहल के अतिरिक्त कुछ और भी द्वीपों ने समुद्रगुप्त की अधीनता स्वीकार कर ली थी, क्योंकि प्रशस्ति में सिंहल के बाद आदि सर्वद्वीप सर्वद्वीप वासी भई उल्लेखित मिलता है। इसका संकेत दक्षिण पूर्वी एशिया के द्वीपों से है। यहाँ से हिंदू उपनिवेशों के शासक इस समय अपनी मातृभूमि से संबंध बनाए हुए थे। शकों एवं कुषाणों ने समुद्रगुप्त की अधीनता मानी थी। कुछ कुषाण मुद्राओं पर समुद्र तथा चंद्र नाम अंकित हैं तथा शकों के कुछ सिक्के भी गुप्त प्रकार के हैं। अश्वमेघ यज्ञ अपनी विजयों से निवृत्त होने के बाद समुद्रगुप्त ने अश्वमेघ यज्ञ किया। लगता है कि इस यज्ञ का अनुष्ठान प्रशस्ति लिखे जाने के बाद हुआ और इसी कारण उसमें इसका उल्लेख नहीं मिलता।
स्कंदगुप्त के भितरी लेख में समुद्रगुप्त को चिरकाल से छोड़े गए अश्वमेघ यज्ञ को करने वाला कहा गया है। गुप्तों के पूर्व पुष्यमित्र शुंग ने दो अश्वमेघ यज्ञ किए थे। समुद्रगुप्त के अश्वमेघ प्रकार के सिक्के उसके द्वारा अश्वमेघ यज्ञ किए जाने के प्रमाण हैं। इनके मुख भाग पर यज्ञ यूप में बंधे हुए अश्व की आकृति तथा पृष्ठ भाग पर मुद्रालेख अश्वमेघ पराक्रम है, अश्वमेघ ही जिसका पराक्रम है, उत्कीर्ण मिलता है। प्रभावती गुप्ता के पूना ताम्रलेख में समुद्रगुप्त को अनेक अश्वमेघ यज्ञों को करने वाला कहा गया है। ठीक है, तो इस वीडियो में जो भी इंफॉर्मेशन हम हमने आप लोगों को दिखाई है वो सारी की सारी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अतः आप वीडियो को बार बार देखिएगा, आपके आपको एग्जाम में हेल्प मिलेगी। तो ऐसी ही और भी इंफॉर्मेशन आपको YouTube channel India old days पे मिलेगी। तो बने रहें YouTube channel India old days पे।